फ्रेंड्स ये है हमारा RCF का बेस और इधर हमारा है पॉप प्रोफेशनल का बेस। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कि RCF बेस्ट है या फिर हमारा पॉप का बेस। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप यही कहोगे कि RCF इसके लिए बेस्ट रहेगा, लेकिन फ्रेंड्स हमारा पॉप का जो बेस है वो RCF को कितने हद तक टक्कर दे सकता है, वही हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो हम इस दोनों बेस का कंपैरिजन करने वाले हैं कि इन दोनों में से बेस्ट कौन सा रहेगा। अगर फ्रेंड्स इसमें RCF बेस्ट है तो हमारा पॉप का ये बेस है इस RCF के बेस को कितने हद तक टक्कर दे सकता है, वही हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमारे बात करते हैं RCF के बेस की। तो फ्रेंड्स ये हमारा RCF का 3000 वाट वाला एक पैसिव बेस है, जो यहाँ पर आपको फ्रंट से इस टाइप से देखने को मिल जाता है। इस बेस का कैबिनेट है वो भी हमारा फ्रंट बेस डिजाइन में दिया गया है और इसके अंदर 18 इंची के दो स्पीकर लगे हुए हैं 1500 वाट के पावर रेटिंग के साथ में। और हमारा दूसरी तरफ से पॉप का LD218 bv3 जो एक 3000 वाट का RMS power वाला बेस है, इसके अंदर भी 18 इंची के दो स्पीकर यूज किए गए हैं, जिसका यहाँ पर आप फ्रंट पैनल देख सकते हो। इसका कैबिनेट है वो हॉर्न लोडेड बेस वाला कैबिनेट इसके अंदर यूज किया गया है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं हमारे इन दोनों बेस के स्पेसिफिकेशन की कि कौन सा बेस सबसे बेस्ट है पावर में। तो फ्रेंड्स बात करते हैं सबसे पहले RCF की S8028 की। तो यहाँ पर आप बेस का रिव्यू कर चुके हैं। पावर हैंडलिंग है वो यहाँ पर 3000 वाट RMS power का रहने वाला है। इसके अंदर ट्रांजिस्टर की बात करें तो 18 इंची के दो स्पीकर यूज किए गए हैं। फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स है वो 30 से 200 हर्ट्ज का रहने वाला है। 4 इंच की वॉइस कॉल के साथ में आपको ये स्पीकर मिलते हैं जो कॉपर की वॉइस कॉल है। SPL इसका 141 dB का मिल जाता है। इम्पेडेंस ये हमारा 4 ओम्स के साथ रहता है और वेट इसका है वो यहाँ पर 80 kg का मिल जाता है। तो फ्रेंड्स ये हमारा बेस की स्पेसिफिकेशन है। यहाँ पर आप पावर रेटिंग के हिसाब से भी देख सकते हो, SPL काफ़ी तगड़ा रहता है इस बेस का। और बात करें हमारे पॉप के बेस के स्पेसिफिकेशन, तो यहाँ पर आप इस स्पीकर देख चुके हो। पावर रेटिंग इसका भी 3000 वाट का RMS power का हमें मिल जाता है। इसके अंदर भी 18 इंची के दो स्पीकर है वो यूज किए गए हैं। फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स है वो यहाँ पर 20 से 190 हर्ट्ज तक मिल जाता है। वॉइस कॉल इसकी 4 इंच की हमें मिल जाती है कॉपर में। और SPL है वो यहाँ पर 135 dB का मैक्सिमम SPL इसका मिल जाता है। इम्पेडेंस ये हमारा 4 ओम्स के साथ रहता है।
वेट इसका 101 केजी का रहने वाला है और इसका कैबिनेट है वो हॉर्न लोडेड के अंदर हमें मिल जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम दोनों के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो एसपीएल तो काफ़ी डिफरेंट में मिल जाता है, यानी बेस का जो प्रेशर है उन दोनों प्रेशर के अंदर आप यहाँ पर डिफरेंस देख सकते हो। आरसीएफ के बेस का एसपीएल है वो 141 डीबी का मैक्सिमम है, जबकि हमारा पॉप के बेस का एसपीएल है वो 135 डीबी का मैक्सिमम एसपीएल हमें मिल जाता है। उसके अलावा फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स में भी हमें डिफरेंट मिल जाता है और इन्हीं कारणों से फ्रेंड्स हमारा इन दोनों बेस में से जो बेस्ट परफॉर्मेंस रहेगी वो आरसीएफ की रहेगी, चाहे दोनों बेस 3000 वाट आरएमएस पावर वाले की हो। उसके अलावा फ्रेंड्स हमारे इन दोनों बेस की प्राइस रेंज की बात करें तो प्राइस रेंज के अंदर आपको काफ़ी सारा डिफरेंट भी देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले नेक्स्ट वीडियो में।